उत्तरप्रदेश के अयोध्या में मस्जीदों के दरवाजे पर और एक मजार के पास आपत्ती जनक वस्तु फेक कर सहर का सामप्रदाईक सदभाव बिगारने का प्रियास के आरोप में दक्षिन पंथी गूट के नेता समेत साथ लोगों को गिरफतार किया गया है खबरों के अनुसार पोलिस ने बताया कि कुछ आसमाजिक तत्तों ने एक धार्मिक ग्रंथ के फटे पन्ने गाली गलोज के पत्र और कथित रूप से सुवर के कच्चे मांस के टुकडे जैसी कुछ आपत्ती जनक चीजे फेक कर सामप्रदाईक माहूल खराब करने की कोसिस क थी वहाई इस मामले पर हिंदू योध्धा संगठन समुह के साथ सदस्यों को इस मामले में गिरफतार किया गया है पुलिस के अनुसार समुह के नेता महेस मिस्रा एक पुराना हिष्ट्री सीटर है और जिसके खिलाफ सहर के एक पुलिस स्टेशन में चार आपराधिक मामल दर्ज है वहाई पुलिस ने जिन अन्य सदस्यों को गिरफतार किया है उनमें प्रत्यूस कुमार, नितिन कुमार, दीपक गौड, ब्रिजेस पांडे, सत्रुधन और विमल पांडे सामिल है और जो कोतवाली नगर थाना छेतर के निवासी है गौरतलब है कि इस घटना के पुलिस ने धर्मगुरुगों को आस्वस्त किया था कि जिन लोगों ने इस तरह की हरकत की है उनके खिलाफ कठोर का रवाई की जाएगी गटना को अंजाम देने के लिए पूरी प्लानिंग के बाद जो गटना को अंजाम देने के लिए जो लोग गएते वो आठ लोग गएते और चार मोटर साइकल पे जिसनको लीड महेश मिश्टा कर रहा था और जैसा कि सर ने बताया आपती जनक पोस्टर और आपती जनक बस्तू वहां फेकी गई और प्राप सुचना पे थतकाल पुलिस टीम इसमें एक्टिव हुई और इसमें साक्षों को संक्लित किया और साक्ष संक्लित करते हुए पूरे चेन और इवेंट्स को कनेक्ट करते नुग दीके इन ब्र को गिरफतार किया गया है साथो लोगों को और चार अभिक्ष जो ठराप हैं उनको भी हम लोग जल्द गिरफतार करेंगे स्मिश्पित कराएंगी और इस तरह से इस पुरी घटना का पठाक शेप हुआ, जब इसके उदेश के बारे में इनसे बात की गई, उख्य अभ्युक्ता अन्मी उभ्युक्तों से, तो जो बात शन के आई, इनका पूरा उदेश माहौल को बिगाडने का था, और इससे कि यहां की अमन शैन की जो संस और परंतु यहां के सभी लोगों का पूरी अयुद्या के सभी धर्म, सभी संपरदाई के जो हमारे समानित नागरिगन है, हमारे सभी, आप सभी मिडिया बंदू, सभी का सयोग रहा, कि इनको किसी भी तरह के अपने मनसुबे में कामियाब नहीं होने दिया गया, और देश और दुनिया की ताजा खबरों के लिए कुब्रा पोस्ट हिंदी को सब्सक्राइब करें और अलर्ट के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें और हां दोस्तों साथ ही हमारे वीडियोज को लाइक और शेयर करना ना भूलिए